नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Arvind Namdeo. आज हम जिस विषय पे बात करने वाले हैं वो है हेपेटाइटिस बी इन्फेक्शन। एक्चुअली आप देखेंगे कि जो हेपेटाइटिस बी और सी और एच I we है, इनके बारे में बहुत सारी भ्रांतियां भी हैं, समाज में बहुत सारी मिथ्स भी हैं और लोग इससे बहुत डरते हैं। मतलब हॉस्पिटल में भी आ, मतलब अभी अवेयरनेस इवन हॉस्पिटल्स में भी बहुत ज़रूरी है। तो कई पेशेंट्स आते हैं हमारे पास जो ब्लड टेस्ट देने गए थे और अचानक से उनको बता दिया गया कि भाई आपको हेपेटाइटिस बी है, आपका ब्लड नहीं लिया जाएगा, और वो अस्पताल में घबराए घबराए से आते हैं। मतलब एक व्यक्ति जो ब्लड देने गया है, जो देखा जाए तो स्वस्थ ही होगा तभी ब्लड देने गया है, लेकिन वो ब्लड देने जो गया व्यक्ति, जैसे ही उसे हेपेटाइटिस बी बनाया जाता है वो आधा हो जाता है। वो घबराए घबराए अस्पताल आता है कि पता नहीं उसे क्या बीमारी हो गई। वो जब थोड़ा बहुत यहाँ वहाँ से सर्च करता है, नेट से पढ़ता है, तो और घबरा जाता है। तो मुझे लगा ये टॉपिक बहुत ज़रूरी है। और हेपेटाइटिस बी में ऐसा क्या है, मैं उसको थोड़ा कवर करूँगा। देखिए, हेपेटाइटिस बी के लिए सबसे ज़रूरी है अवेयरनेस। लोगों को इसके बारे में थोड़ा जानना आवश्यक है। और मैं बता दूं, इसलिए डब्ल्यू एच ओ जो है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है, वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे मनाता है, जो अभी अट्ठाईस जुलाई को आने वाला है। और इसका उद्देश्य ये है कि लोग इसके बारे में जानें, क्योंकि हेपेटाइटिस में जैसे मैंने पिछले वीडियोस में बताया था कि हेपेटाइटिस का मतलब होता है लिवर में सूजन आना। इसके कई कारण होते हैं और नब्बे परसेंट कारण जो है शराब और जो अगर हम दवाइयों को हटा दें जो दस परसेंट ही होते हैं, तो नब्बे परसेंट कारण जो है वो वायरसेस से होता है। वायरसेस में खान पान वाले हेपेटाइटिस ए और ई होते हैं, जिनकी आज हम बात नहीं करेंगे। लेकिन जो क्रॉनिक जाते हैं, जो मतलब लंबे समय तक एक बार शरीर में चले जाएं तो वो क्लियर नहीं होते हैं, वो है हेपेटाइटिस बी और सी। तो आज मैं बात करूंगा हेपेटाइटिस बी की, क्योंकि सेंट्रल इंडिया जहां हम हैं अभी भोपाल में, यहाँ पे सबसे ज़्यादा हेपेटाइटिस बी है। सी बहुत कम है हमारे क्षेत्र में। सी हिंदुस्तान में पंजाब और सिंध प्रांत और इस तरफ ज़्यादा, नॉर्थ ईस्ट तरफ ज़्यादा है। लेकिन जो मध्य प्रदेश और आसपास के जो सेंट्रल मतलब राज्य हैं यहाँ पे, इनमें हेपेटाइटिस बी बहुत ज़्यादा है। तो उसका कारण हमें जानना चाहिए, उससे बचने के तरीके हमें पता होना चाहिए, क्योंकि डेफिनेटली ये एक गंभीर बीमारी है। अगर इसको इग्नोर करें लंबे समय तक तो ये लीवर को ख़राब करता है, कैंसर भी कर सकता है और जानलेवा होता है। और बी के बारे में हम क्यों अवेयरनेस चाहते हैं सभी में, उसका कारण ये कि इसका बहुत सिंपल तरीका है, वैक्सीनेशन। अगर इसके टीके लगवा दिए जाएं, जो अब एक तरह से यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, जो हमारी जो भारत सरकार है, जो हेल्थ मिनिस्ट्री है, वो पूरे देश में जो बच्चे पैदा होते हैं उनको कुछ वैक्सीन यूनिवर्सल प्रोग्राम यानी उन्हें लगनी ही है। जैसे पोलियो का आपने देखा होगा, आपने बाकी चेचक हो गए, टी बी हो गए, इनके टीके लगवाए ही जाते हैं। ऐसे ही अब हेपेटाइटिस बी का टीका जो है वो भी सरकार ने आवश्यक घोषित कर दिया है, यूनिवर्सल प्रोग्राम में ले लिया है। लेकिन परेशानी यह है कि ये जो हेपेटाइटिस बी है इसका इतिहास ज़्यादा पुराना नहीं है, चालीस पचास सालों का ही है। ये वैक्सीनेशन लेकिन अब दस सालों से शुरू हुआ है। तो दस सालों से शुरू होने के कारण अब जो जनरेशन आएगी हमारे यहाँ, जो हम उम्मीद करते हैं कि सभी अगर वैक्सीनेशन ले रहे हैं तो लेना भी चाहिए, और तो हो सकता है ये बीमारी आज से तीस चालीस सालों बाद जब पूरी जनरेशन बदलेगी तो शायद ख़त्म भी हो जाए। लेकिन अभी परेशानी है आज की दौर में कि जो बड़े लोग हैं इग्नोरेंस में, वो अभी भी पता नहीं है क्योंकि अवेयरनेस नहीं है, तो वो वैक्सीनेशन नहीं लगवाए हुए हैं। जबकि बहुत आसान है इससे बचने का तरीका। अगर आप लोग देख रहे हैं तो मैं हिंदुस्तान में क्या है, इसका रिकमेंडेशन ऐसा है कि अगर प्रेवलेंस ज़्यादा है, कहने का मतलब है कि आपको समझना है कि पूरे जो वर्ल्ड है उसकी पॉपुलेशन अब सात अरब सेवन बिलियन से ऊपर हो रही है। हमारे हिंदुस्तान की पॉपुलेशन भी लगभग लगभग एक दशमलव तीन लगभग डेढ़ बिलियन अरब के आसपास जा रही है। और समझना है कि जो हेपेटाइटिस बी है वो पूरे वर्ल्ड में लगभग पाँच से दस परसेंट लोगों में किसी ना किसी तरह से है। कहने का मतलब है कि लगभग पचास करोड़ के आसपास लोग सारी दुनिया में हेपेटाइटिस बी के कुछ ना कुछ लक्षण लिए हुए हैं। हिंदुस्तान में ये जो आंकड़ा है ये कहीं ना कहीं पाँच से दस करोड़ के बीच का होगा, जो अपने आप में बहुत बड़ा है। और उनको पता भी नहीं है कि उनके अंदर हेपेटाइटिस बी इस तरह से कुछ है। इसलिए आप देखेंगे कि जो अस्पतालों में जब भी आप जाते हैं कुछ टेस्ट मैंडेटरी हैं, क्योंकि नहीं पता है। जैसे ब्लड डोनेशन के लिए आते हैं तो कुछ टेस्ट मैंडेटरी हैं, उसके बगैर ब्लड नहीं लिया जाता है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को नहीं पता कि उनके अंदर hepatitis B, C, H I V हो सकता है। और ये तीनों बीमारियां ऐसी जो खून से फैलती हैं, इसलिए किसी का भी खून अगर लेते हैं तो पहले जांच आवश्यक है, अदरवाइज वो बीमारी उसमें भी चली जाएगी जिसको खून दिया जाएगा। तो मैं बात करूंगा कि जो हेपेटाइटिस बी है ये बहुत ज़्यादा लोगों में है, इसको रोकना ज़रूरी है। इसलिए वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे मनाया जाता है और सारी दुनिया में इंक्लूडिंग भारत में एक प्रोग्राम है कि स्क्रीनिंग की जाए, यानी स्वस्थ लोगों की जांच की जाए, और अगर उनको हेपेटाइटिस बी के लक्षण नहीं है तो कायदे से सभी को टीके लगवा लेना चाहिए ताकि आप ज़िंदगी भर उससे फिर सुरक्षित हैं। और अगर टीके नहीं लगे और कहीं आप हेपेटाइटिस बी पॉजिटिव आते हैं तो डेफिनेटली आपको उसके आगे की जांच करनी चाहिए ताकि लीवर को हम अपने बचा सकें। तो इसका प्रेवलेंस हमें एक चीज़ तो समझ में आ गई कि बहुत ज़्यादा है। अब क्यों है, मतलब इसके लक्षण क्या होते हैं? तो हेपेटाइटिस जो बी है ये एक वायरस है, एक बहुत छोटा विषाणु है जिसे आप देख नहीं सकते। और ये जो वायरस है ये एक तरह से एक डिपेंडेंट टाइप की चीज़ है। वायरस जो है ना बाहर अपने आप में ग्रो नहीं कर सकता, इसे कोई ना कोई होस्ट चाहिए, शरीर के अंदर ही ग्रो करता है। ये हेपेटाइटिस बी वायरस है, एक हेपेटना ग्रुप का हेपेटाइटिस मतलब डी एन ए वायरस है। और चूंकि हम भी डी एन ए हमारे अंदर भी होता है तो ये वायरस मतलब जो इसके इन्फेक्शन होते हैं वो चार तरह से होते हैं। पहला ये ब्लड से फैलता है। अच्छा, यहाँ भी ज़रूरी अवेयरनेस कि ये छूने से या बच्चों को किस कर लेने से उनसे नहीं फैलता है। माँ अगर बच्चे को दूध पिला रही तो उससे नहीं फैलेगा, ये फैलेगा जब ब्लड ट्रांसमिट होगा। तो यानी कि इन्फेक्टेड सिरिंजेस यूज़ की कि सुई एक को लगाई वही सिरिंज दूसरे को लगा दी, यानी ब्लड एक से दूसरे में अगर चला गया तो वायरस आएगा। दूसरा, माँ के पेट से जो बच्चा पैदा होने वाला है, अगर माँ को हेपेटाइटिस बी है तो बच्चे को भी होगा। तीसरा, असुरक्षित यौन संबंध बनाने से ये बहुत ज़्यादा फैलता है। चौथा जो सबसे ज़्यादा है वो है ड्रग एब्यूज़र्स में, जो सिरिंजेस से ड्रग्स लेते हैं उनमें ये बहुत ज़्यादा फैलता है। पंजाब में और नॉर्थ ईस्ट में यही मुख्य कारण रहा है हेपेटाइटिस बी और सी फैलने का। तो ये फैलने के तरीके हो गए। अब चूंकि ये जाता है तो अब इसके लक्षण क्या है, क्यों ये नहीं पकड़ में आता? तो यहाँ मैं आपको बता दूं कि जो हेपेटाइटिस बी है इसमें आ, ये नब्बे परसेंट लोगों में एसिम्टोमेटिक रहता है, यानी वायरस अंदर जाएगा कोई लक्षण ही नहीं देगा, ये शांत पड़ा रहेगा पाँच दस पंद्रह सालों तक भी और बीस सालों तक भी। कुछ लोगों में तो ज़िंदगी भर कोई इन्फेक्शन भी नहीं करता। अच्छा, ये वेरिएशन क्या आता है, ये आपकी इम्यूनिटी पे डिपेंड करता है, जो थोड़ा प्रेडिक्ट करना डिफिकल्ट है क्योंकि ये जेनेटिकली डिसाइडेड है। वायरस और आपकी बॉडी कैसे रिएक्ट कर रही है वो ये डिसाइड करेगा कि आपके लिवर का क्या होने वाला है। नब्बे परसेंट लोगों में कुछ भी नहीं होता है, ये क्लियर भी हो जाता है, यानी आपकी इम्यूनिटी इसे क्लियर करके ख़त्म कर देती है। और ये इस पे निर्भर करता है कि वायरस कैसे आया, इस पे भी निर्भर करता है, उस पर मैं बाद में बात करूंगा। तो जो लक्षण है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है एसिम्टोमेटिक, कई लोगों को पता नहीं होता, इसलिए आपकी जांच स्क्रीनिंग आवश्यक हो जाती है। कुछ लोगों में ये जो है मुश्किल से दो से चार परसेंट लोगों में पीलिया लेके ही आता है, एक्यूट हेपेटाइटिस, पीलिया हुआ और आप ठीक भी हो गए। इसलिए कहा जाता है कि जब भी पीलिया हो, जैसे खान पान से फैलता है लेकिन हेपेटाइटिस बी और सी से भी पीलिया होता है, इसलिए पीलिया को हम बार बार समझाते हैं कि पीलिया सिर्फ एक लक्षण है, बीमारी नहीं है। जब भी किसी को पीलिया हो उसे अपनी जांचें ज़रूरी करानी चाहिए, क्योंकि वो हेपेटाइटिस बी के कारण भी हो सकता है, ए ई के कारण भी हो सकता है, कुछ खान पान से भी हो सकता है, मलेरिया में भी आता है, टाइफाइड में भी आता है। तो पीलिया जब भी आए अपनी जांच आवश्यक कराएं, ये ज़रूर जाने कि पीलिया क्यों हुआ है। तो कुछ लोगों में पीलिया होने से भी हेपेटाइटिस बी पकड़ में आता है और कई लोगों में ये जो है क्रॉनिक हो जाता है। क्रॉनिक मतलब लंबे समय तक धीरे धीरे लीवर को ख़राब करता है और जब पता चलता है तब तक बहुत देर हो चुकी है। हो सकता है आपका पचास परसेंट, साठ परसेंट, सत्तर परसेंट तक लीवर डैमेज हो जाए तब पहले लक्षण आए। लक्षण साधारण से भी हो सकते हैं, जैसे वीकनेस बनी हुई है, भूख नहीं लग रही है, वेट लॉस होता जा रहा है, पेट में हल्का सा दर्द हो रहा है, उल्टी का मन करता रहता है, इन सब चीज़ों में भी हेपेटाइटिस बी हो सकता है जो लीवर को कमज़ोर कर रहा हो। इसके अलावा जो है cirrhosis, जब हेपेटाइटिस बी सालों तक लीवर को धीरे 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 डैमेज करता है तो लीवर सिकुड़ने लगता है और फिर सिरोसिस डिकम्पनसेट होता है, यानी कि शरीर को अब लीवर नहीं संभाल पा रहा है। तो वहाँ से लक्षण जो पैदा होते हैं उनमें पीलिया भी होता है एक लक्षण, उसके साथ में जो सबसे ज़रूरी है पेट में पानी आने लगता है या पैरों में सूजन आने लगती है। ये एडवांस लिवर डिजीज़ के लक्षण हैं। जनरली अगर ध्यान ना दिया गया और बीमारी को ना पकड़ के ढंग से इलाज ना किया गया तो ये जानलेवा होता है। अगले दो से पाँच सालों में लगभग नब्बे परसेंट लोगों की मृत्यु निश्चित है अगर उनके पेट में पानी आ गया है तो। इसके अलावा जो नसें फूलती है तो खून की उल्टी होने लगती है और चिड़चिड़ापन, लॉस ऑफ मेमोरी, उसके बाद बेहोशी, कोमा में भी चला जाता है पेशेंट। तो सिरोसिस एक तरह से advanced end stage liver disease है, जिससे बचने के लिए फिर लिवर ट्रांसप्लांट भी करना पड़ता है, लिवर बदलना पड़ता है, वही उसका इलाज रह जाता है। तो हेपेटाइटिस बी के लक्षण भी जो मैंने अभी बताए ये हो गए। इसके बाद जो है कि hepatitis बी से कैसे बचा जाए, तो सबसे आसान तरीका है कि सभी को सबसे पहले पॉसिबल है तो वैक्सीनेशन करा लेना चाहिए, बात ही ख़त्म। लेकिन अगर हेपेटाइटिस बी स्क्रीनिंग में पता चला, जैसे मैंने शुरू में ही बोला था आप ब्लड डोनेट करने गए और वहाँ पता चला कि हेपेटाइटिस बी पॉजिटिव है, तो घबराने की कतई ज़रूरत नहीं, क्योंकि आप सबसे बड़ी चीज़ है कि उस समय स्वस्थ है, यानी आपका लिवर तो ठीक है। देखिए, समझना ये है कि जो हेपेटाइटिस बी है ये हेपेटोट्रॉपिक वायरस है जो सिर्फ लिवर को ही डैमेज करता है। तो अगर आप स्वस्थ हैं तो इसका मतलब है कि अभी लिवर तो ठीक है, तो अब हमको डील तो वायरस को करना है, इसको ख़त्म करना है। तो स्क्रीनिंग सबसे बेस्ट तरीका है लोगों को ये पकड़ लेना कि इनमें हेपेटाइटिस बी है या नहीं। इसलिए ब्लड टेस्ट किसी भी ऑपरेशन के पहले, किसी भी अस्पताल में भर्ती के पहले, प्रेगनेंसी के समय, क्योंकि माँ से बच्चे को जाता है। और समझने वाली चीज़ है कि यदि माँ से बच्चे को गया तो नब्बे परसेंट चांस है कि वायरस क्लियर नहीं हो पाएगा बच्चे में, क्योंकि बच्चे की इम्यूनिटी अभी नहीं डेवलप हुई है। तो वायरस पूरे शरीर में, लिवर में जम जाता है। तो शुरू में तो कुछ नहीं करता वो, लेकिन जब बच्चा अपने पीक डेज पे आता है, यानी दस बारह पंद्रह साल का जब होता है, तब इम्यूनिटी के साथ साथ वायरस की रिएक्टिवेशन होती है और बच्चे को डेफिनेटली ये जानलेवा हो जाता है। तो इसलिए प्रेगनेंसी में बहुत ज़रूरी है कि हेपेटाइटिस बी, सी इन सब की जांच हो, और यदि उसमें पता चलता है तो हमें उसके जो भी इलाज है या जो प्रिकॉशंस लेने हैं वो करने होते हैं। अब इसके अलावा जो है हेपेटाइटिस बी जो है अपने को पता चलता है जब हम ऑपरेशन के पहले अस्पताल में जा रहे हैं या भर्ती हो रहे हैं, तो स्क्रीनिंग के समय में, और बेस्ट तरीका कि स्क्रीनिंग कर ली जाए। स्क्रीनिंग में हेपेटाइटिस बी अगर पकड़ में आए तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, कुछ जांचें और होंगी आपकी, कुछ ब्लड टेस्ट होंगे, हो सकता है सोनोग्राफी हो, फाइब्रोस्कैन या एंडोस्कोपी भी की जाए, जिससे ये पता चले कि ये बीमारी लगभग कितने समय से थी आपको और उसने कितना डैमेज किया है, कितना नुकसान किया है, लिवर का क्या स्टेज में है, और उसकी स्टेज के हिसाब से आपका इलाज फिर तय होता है। तो अगर स्क्रीनिंग के बाद हमको ये बीमारी पता चल रही है हेपेटाइटिस बी की, तो बहुत आसान है, क्योंकि इसमें अगर स्टेज प्रॉपर हो जाए, हो सकता है आप आपकी इम्यूनिटी उसको कुछ समय बाद स्वयं ही ख़त्म कर दे, लेकिन ये भी हो सकता है कि आपका लिवर जो है अंदर अंदर वीक हो रहा हो। परेशानी क्या है कि जो लिवर है ना आपका, ये बहुत बड़ा ऑर्गन है, it is the largest solid organ of the body.
जब तक ये सेवेंटी परसेंट डैमेज नहीं हो जाएगा तब तक कोई लक्षण नहीं आते। इसलिए हमें चाहिए कि लिवर के डैमेज होने से पहले ही हम उसका इलाज ले लें। इसलिए स्क्रीनिंग की जाती है स्वस्थ लोगों की। तो स्क्रीनिंग में अगर हेपेटाइटिस बी पता चलता है तो that is the best way, क्योंकि अगर आप नेगेटिव हैं तो वैक्सीनेशन कराइए, पॉजिटिव है तो ट्रीटमेंट लीजिए अगर आपको आवश्यक है तो। हो सकता है आपके डॉक्टर पूरी जांच करने के बाद बोलें कि भाई अभी दवाई की आवश्यकता नहीं, आप छः महीने बाद देखिए। ऐसा वो इसलिए कहते हैं कि हो सकता है अगले छः महीने में आपकी इम्यूनिटी जो है उसे अपने आप ही क्लियर कर दे। यहाँ मैं एक बात बता दूं कि जो भी दवाइयाँ अभी बनी हैं पूरी दुनिया में हेपेटाइटिस बी की, ये आपकी हेपेटाइटिस वायरस कीटाणु को ब्लड से क्लियर कर सकती हैं। लेकिन जैसे मैंने शुरू में कहा था ये डी एन ए वायरस है, तो ये क्या करता है, लिवर के अंदर सेल्स के अंदर जाके न्यूक्लियस में जो डी एन ए उसमें जाके जुड़ जाता है, सी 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 डी एन ए कहलाता है इसका। वहां से अभी तक क्लियर करना संभव नहीं हो पाया है। इसलिए जो दवाइयां हैं ये ब्लड से तो क्लियर कर देती हैं और ऐसा करने से हमारे लिवर का नुकसान होना तो बंद हो जाता है। इसलिए दवाइयाँ खानी पड़ती हैं और लंबे समय तक खानी पड़ती हैं। और जिस दिन अगर ऐसी दवा बनी कि इसको सेल के अंदर डी एन ए से निकाल दिया तो हो सकता है कुछ समय तक दवाई खाने से बीमारी से हमें या इस वायरस से आ, मतलब निजात ही मिल जाए, है ना। तो यहाँ पे हमें समझना है कि अगर वायरस पकड़ में आता भी है स्क्रीनिंग के साथ तो हमें हो सकता है एक या दो गोली खानी पड़े और हमारा लीवर सुरक्षित हो जाएगा। अगर हमें देर से पता चला स्क्रीनिंग में लीवर में कोई कमजोरी आ चुकी है या ऐसा लगता है कि पोर्टल हाइपरटेंशन अंदर नसें फूल गई हैं, तो उनका भी प्रिकॉशन लिया जा सकता है, उनकी भी दवाइयाँ ली जा सकती हैं और लंबे समय तक हम स्वस्थ रह सकते हैं। अब ये सारी चीज़ें अस्पताल में या ब्लड देने से पहले क्यों की जाती है? एक तो ये कि दूसरों को ना फैले, दूसरा ऑपरेशन थिएटर में जाने से पहले पूरी जांच इसलिए की जाती है कि कई बार मरीज एज सच आता तो सिंपल ऑपरेशन के लिए है, लेकिन अगर जांच में ये पता चले कि भाई इसको हेपेटाइटिस बी और साथ में इसका लीवर कमज़ोर है, तो ऑपरेशन में जो एनेस्थीसिया और जो बाद की हीलिंग जो रिकवरी है वो कॉम्प्लिकेट हो सकती है। इसलिए ऑपरेशन के पहले ये मस्ट है करा लेना, क्योंकि ऑपरेशन में जो जो चीर फाड़ के बाद जो टाँके लगाए जाते हैं उसकी हीलिंग जो है वो आपका शरीर स्वयं करता है और उस हीलिंग में लीवर का बहुत बड़ा काम है। अगर लीवर कमज़ोर है तो वो हीलिंग में प्रॉपर या आगे चल के परेशानी आ सकती है। तो इसलिए जो हेपेटाइटिस बी है उसके लिए अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है। इसके प्रिवेंशन के तरीके बहुत सिंपल हैं, स्क्रीनिंग करी जाए और जो नॉर्मल जो यूनिवर्सल प्रिकॉशंस है वो लिए जाएं कि अस्पताल में गए हैं तो डिस्पोजेबल सिरिंजेस यूज़ हों। खासतौर से जब हम सोसाइटी में जाते हैं, जैसे आपके जो बाल कटवाने के लिए या शेव करवाने के लिए जो नाई लोगों के पास जाते हैं जहाँ ब्लेड यूज़ होता है, they should not be shared. मतलब वो इसलिए डिस्पोजेबल होना चाहिए, एक बार यूज़ हो और फेंक देना चाहिए, क्योंकि अगर कट लगता है और अगर दूसरे में यूज़ हो और कोई अगर हेपेटाइटिस बी था तो वो दूसरे को दे देगा।
टैटूइंग से बचना चाहिए, जो बहुत आजकल देख रहे हैं। तो टैटूइंग में या तो करना है तो निडल्स जो है बार बार डिस्पोज होनी चाहिए, क्योंकि वही निडल हेपेटाइटिस बी के बाद अगर दूसरे में लगाई गई तो टैटूइंग बहुत कॉमन है हिंदुस्तान में, एक फैलने का ज़रिया माना गया है। गाँव में भी बहुत है और अब तो शहरों में भी इसका शौक बहुत ज़्यादा है। तो बचने के कुछ तरीके हैं। ये खाने पीने से नहीं फैलता, ये छूने से नहीं फैलता, ये भी समझना ज़रूरी है। मुझे लगता है कि हेपेटाइटिस बी से जितनी भी मिथ्स और जितनी भी परेशानियां मैंने कवर की हैं, इसमें डरने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सिंपल है हेपेटाइटिस बी कि इसकी जांच कराएं, सौ रुपये या दो सौ रुपये में जांच होती है। और अगर हम इसके तीन टीके लगवा लें, ज़ीरो वन सिक्स पहला दिन, उसके एक महीने बाद, जिस दिन भी लगाया वो आपका पहला दिन है, उसके एक महीने बाद दूसरा टीका और छः महीने बाद तीसरा टीका। आपने ये किया और आप ज़िंदगी भर इससे मतलब छुटकारा। तो सबसे आसान तरीका है वैक्सीनेशन। We are gifted कि इसका टीका बन चुका है, लेकिन लोगों में अवेयरनेस नहीं है कि इससे कैसे बचा जाए। पर यदि ये बीमारी शांति से धीरे धीरे आपके लीवर को कमज़ोर करेगी तो ये जानलेवा है, इसमें कैंसर भी बनता है और आगे चल के लीवर बदलना ही पड़ता है, जो बहुत महंगा है और हिंदुस्तान में अभी भी बहुत लोगों के लिए संभव नहीं है। मुझे लगता है जानकारी आपके लिए उपयोगी रही होगी और अगर इसके बाद भी कुछ सवाल है तो आप आराम से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा कि उनके जवाब दूँ। नमस्कार।